हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश यादव Active Academy पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। जो क्लास से चल रही थी अपनी रेगुलर, उसी क्लास को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन आपने देखा होगा, पिछली क्लासें देख ली होंगी और उनको और अच्छे से एक बार रिवीजन कर लेना, उसी क्रम में आगे बढ़ते हैं। ठीक है, दो संख्याओं का LCM 171 और मैस है 19 है, उनमें से एक संख्या 19 है तो दूसरी संख्या ज्ञात कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को हल करने के लिए आपको क्या ध्यान रखना है कि किन्हीं भी दो संख्याओं का गुणनफल, पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या बराबर होती है उन्हीं संख्याओं का LCM गुणा HCF. और पिछले वीडियो में हमने एक बात की थी कि दो संख्याओं का LCM 55 और HCF 6, क्या ऐसा संभव है या नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर बताने से पहले इस बात पर चर्चा कर लेते हैं थोड़ी देर। देखो HCF क्या होता है, जैसे कोई भी नंबर ले हम 30 40, तो HCF कितना आएगा इनका 10। HCF क्या होता है, वह बड़ी से बड़ी संख्या, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर है ना, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिसका दी हुई संख्याओं भाग चला जाए। और LCM क्या होता है, वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें दी हुई संख्याओं का भाग चला जाए। तो जब 30 का और 40 का भाग जाएगा तो इन्हीं का ही फैक्टर होता है ये, तो इसका भी भाग इसमें पूरा पूरा जाएगा ही जाएगा। तो क्या 6 का भाग 55 में जाएगा? नहीं जाएगा। तो ये ऐसा पॉसिबल है, ऐसा कोई नंबर पॉसिबल संभव है नहीं है। तो कारण समझ में आ गया होगा क्यों संभव नहीं है। लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन में ऐसे नंबर्स भी आ जाते हैं जो पिछले वीडियो में हमने चर्चा की थी। तो आपको बस इसी मेथड का यूज करके बस आंसर देना होता है। तो इसमें LCM कितना 171, HCF है 19, एक संख्या 19 है और दूसरी पूछी है आपसे, तो 19 से 19 कट गया, दूसरी संख्या कितनी आ गई 171 आ गई। अगला जो क्वेश्चन है वो देखते हैं, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, दो संख्याओं का गुणनफल बताओ जिनका लघुत्तम और HCF कितना दे रखा हो 1। अभी पढ़ा हमने दो संख्याओं का गुणनफल LCM HCF के गुणनफल के बराबर होता है, जब एक से मल्टीप्लाई करोगे तो यही नंबर आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, दो संख्याओं का लेस है 32, उनका मैस है 8 है, तो दी गई संख्या एक 8 है तो दूसरी बताओ। फटाफट कमेंट करेंगे सभी बच्चे, जिस जिसको इसका आंसर पता है वो कमेंट करेंगे, ठीक है। तो फटाफट कमेंट कर दो इस क्वेश्चन का आंसर। तो देखो 32 गुणा आठ, और एक संख्या आठ है तो दूसरी पूछी है अपने से, कुछ मान लो इसको एक कट गया, दूसरी संख्या कितनी आ गई, बत्तीस ही आ गई। तो जिन जिन में बत्तीस आंसर दिया है उन उनका सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, दो संख्याओं का गुणनफल बताइए जिनका लेस है नौ हजार सत्रह और मैस है एक है। LCM और HCF दे रखा है, गुणनफल होता है LCM HCF के गुणनफल के बराबर, तो इसका आंसर यही आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। उन संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए जिनका लघुत्तम तीस और महत्तम नौ है, तो तीस गुणा नौ। अभी मैंने एक बात समझाई थी, तो मुझे बताओ टेक्निकल रूप से क्या इसका LCM तीस और HCF नौ संभव है? ऐसी कोई संख्या हो सकती है कि जिनका LCM तो तीस आ जाए और HCF कितना जाए, नौ आ जाए, है ना। तो क्या इसको ये पूर्णतः डिवाइड कर रहा है? नहीं कर रहा, तो संभव नहीं है। लेकिन इसका आंसर देने के लिए LCM गुणा HCF कितना आएगा, दो सौ सत्तर। तो आंसर क्या रहेगा इसमें, टू सेवेंटी, दो सौ सत्तर आंसर हो जाएगा। तो वहां मत सोचना पेपर में बैठे बैठे क्वेश्चन ऐसा दे दिया, तो ऐसा चलता ही रहेगा। कंपटीशन के अंदर आपको कुछ चीजें समझनी है, रटना नहीं है, ना कंफ्यूज होना किसी चीज में। एग्जामिनर आपको ऐसे बीच बीच में गुमराह करता रहेगा। देखो HCF दो संख्याओं का LCM अड़तालीस और महत्तम समापवर्तक आठ है, एक संख्या चौबीस है। हाँ ये अच्छा प्रश्न है, आठ गुणा चौबीस, एक संख्या कितनी दी हुई है, सॉरी अड़तालीस है, एक सेकंड, आठ गुणा अड़तालीस, LCM HCF आगे पीछे कैसे लिख दो, एक संख्या चौबीस है, दूसरी पूछी है, ये दूसरी संख्या पूछी आपसे, तो चौबीस से काट दो, चौबीस दूनी अड़तालीस, आठ दूनी सोलह, तो दूसरी संख्या क्या आएगी, सोलह आएगी। ठीक है, वैसे आप बनाकर भी देख, ऐसे देखना मत, पर पेयर इसमें हो सकता है भैया आंसर मैच ना कर पाए। उन संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए जिनका LCM कितना है नब्बे और HCF कितना है, तो LCM HCF का गुणनफल ही संख्याओं का गुणनफल होता है, तो कितना आंसर आ जाएगा, आठ सौ दस आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। ठीक है, कोई चीज अगर समझ में नहीं आए तो आप रिवाइज करके देखें, ऐसा है नहीं कि इसमें कुछ समझ में आने लायक है कि नहीं आएगा, और नहीं आए तो कमेंट में एन लिखे ताकि हम समझ जाएं, या नो लिख दे कि किस चीज को दोबारा से आपको रिवाइज करना है। दो संख्याओं का LCM चौसठ है और HCF सोलह है, उसमें एक संख्या चौसठ है तो दूसरी ज्ञात कीजिए, तो चौसठ गुणा सोलह, तो एक संख्या चौसठ ही है तो दूसरी पूछिए चौसठ से चौसठ कट जाएगा, कितना आंसर आएगा? सोलह आंसर सही आंसर है, है ना? तो कुछ बच्चे आंसर देते हैं उनके जल्दी आंसर आ जाते हैं, और कुछ बच्चे ऐसे सोचते क्या टाइप करेंगे, आंसर तो आ ही गया। तो ऐसे कंजूसी नहीं करनी, वीडियो को लाइक भी करना है आपको साथ साथ। दो संख्याओं का गुणनफल ज्ञात कीजिए जिनका LCM कितना है पैंतालीस और HCF दस है, तो पैंतालीस गुणा दस कितना जाएगा? साढ़े चार सौ। ठीक है, इसी कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आगे देखो मैं बताऊंगा आपको। अगला क्वेश्चन और देख लेते हैं। वह अधिकतम संख्या क्या होगी जो इन इन नंबर को पूर्णतः विभाजित कर सके? तो क्या निकालना आपको? HCF निकालना अधिकतम बड़ी संख्या। तो मैंने बताया था अंतर होगा या अंतर का कोई फैक्टर होगा, तो इनका डिफरेंस निकाल लो और इनका डिफरेंस इनका ही निकाल लेते हैं। सोलह में से पांच गई छह, ठीक है, दो और ये चार, चार सौ छब्बीस। तो चार सौ छब्बीस आपको पता है छह की टेबल में एक कहीं नहीं आता ना पांच आता है, तो चार सौ छब्बीस तो आंसर हो नहीं सकता, इसका कोई ना कोई फैक्टर होगा। ये बात मैं पिछले दो वीडियोस बता रहा हूं आपको कि या तो इनका अंतर ही HCF होगा, इनका कोई फैक्टर होगा। तो एग्जाम्पल कोई आया नहीं था, ये एग्जाम्पल आया है। चार सौ छब्बीस ऑप्शन भी नहीं है और ऑप्शन हो तो टिक मत मार देना, अंतर फिर ये डिवाइड करना चाहिए नंबर को, वही तो HCF कहलाएगा। तो इसका जो फैक्टर करे तो two into two one three, और इससे छोटा कोई फैक्टर है नहीं भाई, इसका कोई फैक्टर बन जाए ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं, तो ये आंसर हो जाएगा दो सौ तेरह। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलो इतने ही क्वेश्चन थे आपके आज की वीडियो के लिए, इतना ही काफी है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अच्छे से पढ़ते रहिए, मस्त रहिए।